नमस्कार दोस्तों, स्मार्ट डियावायर में आपका सुवागत है आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एंगल ग्रेंडरों के बारे में ये 4 इंच का एंगल ग्रेंडर है और ये 5 इंच का मॉडल है आपको कौन सा लेना चाहिए ये वीडियो अगर आप पूरा देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा पहले हम प्राइस की बात करेंगे आपको पता है कि 4 इंच का जो मॉडल है बहुत सस्ता मिलता है 5 इंच को कमपेर किया तो आपको तोड़ा सा प्राइस ज्यादा देते हैं इसका मतलब ये नहीं बनता है कि हमेशा आपको 5 इंच का ग्रैंडर ही बेटर रहेगा सबके अपने अपने फाइदे होते हैं और डिसएडवंटेजस भी होते हैं ग्रैंडरों की साइज के बारे में हम बात करें तो आपको हमेशा ग्रैंडर का साइज जो है वो आपका मोटर जो रहता है अंदर वो डिसाइड करता है ये आप देख सकते हैं ये 470 वैड का एक मोटर है जो कि आप एकाथ में पकड़ सकते हैं ये 1200 का मोटर है आप एकाथ में इसको चला नहीं सकते हैं और यह जो मॉडल है अपना 800 वैड का है और अगर आपका हाथ बड़ा है तो आप भी उसको चला सकते हैं मैं भी चला सकता हूँ एक हाथ में लेकिन मुझे उतना कमफर्ट नहीं रहता है अगर आप अंगल ग्रेंडर चलाते समय कमफर्टेबल फील नहीं होते हैं तो आपको हमेशा दो हाथ का ही इस्तिमाल करना पड़ेगा क्योंकि एक्सिदेंट्स बहुत ज्यादा होते हैं हाथ से फिसलने का चांसस भी ज्यादा होते हैं और जब भी आप अंगल ग्रेंडर चलाते हैं तो हमेशा गाड का इस्तिमाल करें वो भी particularly cutting disc और grinding disc के लिए safety glasses जरूर पहने देखे basically जो angle grinder होते हैं वो दो तरह के आते हैं यह के इस तरह के जहांपे आप एक आत में on off भी कर सकते हैं एक आत में हराम से पकड़ सकते हैं और इसी design में आपको और एक angle grinder मिलता है जो की उसका button जो है वो पीछे रहता है उसको हम toggle switch कहते हैं उसमें एक disadvantage है कि आप उसको on off करने के लिए आपको हमेचा दो हाथ का इस्तिमाल करना पड़ेगा इसमें वैसा नहीं है आप सिर्फ आपके right hand में इसको control कर सकते हैं और दूसरा जो design है वो है large type इस तरह के यहाँ पे obviously आपको दो हाथ का इस्तिमाल करना पड़ेगा भारत में ज्यादा तर इस तरह के जो design में आपको grinder मिलते हैं वो 5 इंच से उपर के size के होते हैं 5 इंच, 7 इंच और 9 इंच और इस design में आपको 5 इंच के angle grinder भी मिलते हैं और इस design में आपको 4 इंच के angle grinder नहीं मिलते हैं और जब भी आप angle grinder करीते हैं तो हमेशा यह सोच के मत purchase कीजे कि यह 4 इंच का है या 5 इंच का है आपको हमेशा उसका wattage देखना पड़ता है आपको कितना power चाहिए आपका काम कौन सा है उसके उपर आप grinder करीदें और ऐसे भी जो डिस्क होते हैं जो सिर्फ 5 इंच के लिए ही available होते हैं तो आपके पास option नहीं रहता है तो आपको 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 5 इंच का ही करीदना पड़ता है और अब हम डिस्क के size के बारे में बात करेंगे obviously ये 5 इंच का है और ये 4 इंच का है 4 इंच के angle grinder में आपको जो ये diameter होता है वो 16 mm का होता है यहां पे 22.23 mm का होता है आप इस डिस्क को 5 इंच के grinder के उपर लगा नहीं सकते हैं और इसको भी आप 4 इंच के उपर लगा नहीं सकते हैं दुगाड करके लोग लगाते हैं लेकिन वो तरीका जो है वो गलत है और अब हम बात करने वाले हैं डिस्क अवैलेबिटी के बारे में तो पहले हम डिसकेशन करेंगे कटिंग डिस्क के बारे में ये 4 इंच का है ये 5 इंच का है ज़्यादा है एक साइड में डिस्क भी आपको दोनों ग्रेणडर के लिए अवैलेबल है और ये जो डिस्क के फ्लाब डिस्क आपको सिर्फ 4 इंच के अंगला ग्रेणडर के लिए ही मिलता है बारत में अगर आप दूसरे कंट्रे की बारे में बात करें तो वहां पर जो लोग ज़्यादा तर यूज करते हैं, वो साड़े चार इंच के ग्रेंडर यूज करते हैं, हम भारत में चार इंच के यूज करते हैं, उसके अलावा पांच इंच का यूज करते हैं, तो flap disc जो बनाते हैं, company वाले सिर्फ चार इंच के लिए ही बनाते हैं भ Wacking Pad होता है, वो दोनों के लिए भी बनाते हैं, Velcro Pad जो होता है, वो भी दोनों के लिए बनाते हैं, और दोस्तो, Chainsaw को जो Attachment है, आपको सिर्फ 4 इंच के एंगल Grindr के लिए मिलता है, वैसे तो 5 इंच के Grindr के लिए भी मिलता है, और यह जो डिस्क है, यह marble cutter डिस्क है, इसको basically बनाते हैं marble cutter के लिए, इसलिए इसका जो internal diameter होता है, यह 20 mm का होता है, 4 inch के grinder का जो internal diameter होता है, वो 16 mm का होता है, तो आप इसको यहाँ पे बिटा नहीं सकते हैं, आसानी से इसलिए आपको step up ring मिलता है, एक जिसको लगा के आप इस आता है आपको, उसका जो board diameter रहता है, वो 22.23 mm रहता है, बिलकुल आपके 5 inch के flange के size के बराबर रहता है, और उसी में भी आपको इस तरह का एक step down ring मिल जाता है, जो की आप marble cutter के लिए लगा सकते हैं, और सब grinder के लिए अपने अपने guard के size होते हैं, guard के size के हिसाब से ही आपक या 7 inch के grinder हो, या 9 inch के grinder हो, सारे grinder हो में आपको हमेशा M14 का ही nut मिलता है, उसका मतलब यह बनता है कि आप बड़े disk भी 5 inch के grinder के उपर लगा सकते हैं, लेकिन आपको इस disk में एक drawback मिलता है, इसका जो speed rating यहां पर दिया हुआ है, वो 8500 दिया हुआ है, लेकिन इस grinder को speed rating दिया हुआ है, वो ज्यादा दिया हुआ है, तो इसलिए इस disk को इस grinder के उपर रख के चलाना गलत चीज है, और अगर आपको grinder का जो RPM है और इसका जो RPM है मैच होता है, तो आप जब भी इस disk को लगाएंगे, तो हमेशा सही size का guard के साथ ही आप लगाएं, और आपका जो main purpose है grinder लेन का अगर cutting का है, तो मैं आपको ये suggest करूँगा कि आप हमेशा 5 इंच का grinder ही ले ले, क्यूंकि डिस्क आपको बड़ा आता है, आप ज्यादा देर तक कट कर सकते हैं, और ज्यादा मोटा material भी कट कर सकते हैं, 4 इंच के डिस्क को compare किया तो, और metal cutting करने के लिए आपको इस type का भी डिस्क मिलते हैं, जो की है diamond cutter डिस्क, और इसके बारे में भी मैंने एक आलक से वीडियो बनाया है, जिसका link मैंने उपर eye button में दे दिया है, आप चाहे तो वो देख सकते हैं, वीडियो, और दोस्तों, अभी हम डिस्क usability के बारे में बात करेंगे, यानि कि इस cutting डिस्क का पांच इंच के grinder के उपर और चारिंच के grinder के उपर कितना usable range होता है, ये चारिंच का डिस्क मैंने चारिंच के grinder के उपर लगाया है, 25 mm लगबग आप एक इंच तक का material आप काड़ सकते हैं, उसके बाद ये जो housing है grinder का, वो आपके metal के साथ टकर देता है, यानि कि उससे ज्य पांच इंच के grinder का usable range में जर करेंगे, यहां पर आप देख सकते हैं, ये भी आपको लगबग 25 mm का ही reading दे रहा है, तो अभी आपको ऐसा लग रहा होगा कि चारिंच के grinder में और पांच इंच के grinder में difference कुछ नहीं है, आपको cutting के लिए, नहीं दोस्तों ऐसा कुछ नहीं है, म बहुत बड़ा है, इसको compare किया तो, और दोस्तों इस वीडियो के उपर मैंने एक article भी लिखा है, आप चाहें तो वो भी पढ़ सकते हैं, जिसका link मैं description में दे दूँगा, और अगर आपको इस वीडियो में कुछ सीखने को मिला, तो आप कृपया इस वीडियो को एक like